यह हमारा सन्पूर कुफाय स्टेशन यह रहा स्टेशन मास्टर यहां पे रहते हैं इस्टाफूर एने चम्तावन आगे टोल प्लाजा यातरीकर ठैरने का वैवस्था तरफ सोचा लेवरेब इस तरफ सोचा लेवरेब ट्रेन आ रही है यह हमारे स्कूल का हमारे गाओं का स्कूल मद्ध विद्याले आसनपूर कुफा अंचल किसनपूर और यह इस तरीके कुछ नचारा है हमारे यह रिलवे स्टेशन का यू केंजी देव्यू आपको सहर सा तरफ चले जाती है जब आगे की तरफ जाओगे अगर इधर की हम बात करें तो इधर से आपको निरमली होते वे जंजापुर होते वे दर भंगा तक जाती है तो अगर आपको दिल्ली भी जाना हो तो आप यहा और यहां से दर्वंगा जाई हैं तरवंगा से डारेक्लिया दिल्ली जा सकते हैं अगर इधर जा रहे हो अप गुशन पूड हो गया आपको आगे यह तू आपको सहरसा तक यहांसे जा सकते हैं सहरसा से भी दृली की ट्रेन की चलती है तो दोनों तरप से काफी अच्छा है यहां से यहां सेटारे एंड है टो dokis जा सकते हैं अगर इधर जानाओ चाहते दर्बंगा तो आप इधर से भी जा सकते हैं तो बहुत अच्छा हो गया है इस तरीगे से देख सकते हैं आप सारी चीज यह कोब कि आपको अच्छा ही लगांगा वबस सब चीज चूटा से स्टेशन हैं बट काफी अच्छा है गॉंग वालों के लिए काफी यूस्फूल है इधर हमारा खेत है अगर आप मसीन लगा हुआ है वहां पे चोटा सा मसीन देख रहे होंगे अभी गेहों का सीजन चल रहा है तो गेहों का पटोनी वगेरे चल रहा है अब अब करने दो कि यहां पर आप सकते हैं तो मेरा भी छोटा वाई भी दर्वंगा से यहां पर आ रहा है उसका हम रिसीव करेंगे अपने घर जाएंगे तो आपको भी कहीं अगर जाना हो तो डारेक्ट लिया पर यहां आईए यहां से काफी सारी रूट हैं जहां से आप कनेक्ट कर सकते हैं एंड फाइनली ट्रेन भी आ चुकी है होड्न तो सुना ही दे रहा है बट ट्रेन कहीं दिखने ही रही है चले ट्रेन आता है फिर आपको दिखाते हैं कि अग्याइब तो फाइनली आज चुका है हमारा चटकू अगर जाने वाला है कैसा रासा पाइस्टेशन पर पाइस्टेशन अगर जाने वाला है कैसा रासा पर कितना घंटा में दर्वंगा से आया है तो आपको भी अगर दर्वंगा से यह आना है तो तीन घंटे में आ पहुंच सकते हैं तो ठीक है फिर नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए चाटा बाब है जातानी आहाँ शाला कितना कारी है बहुते है पहुते है पहुते हुते हैं झाल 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 झाल